नमस्कार, मैं हूं Rajmohantiwari और आप देख रहे हैं Live Bihar. बिहार के राजनीतिक हालात में काफ़ी परिवर्तन के संकेत मिलने लगे हैं जब से लोक जनशक्ति पार्टी में टूट की खबरें सामने आई हैं। लगातार ये कयास भी लगाए जा रहे हैं कि लोजपा के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अपने को बताते हैं chirag paswan, वो एक बड़ा फैसला लेने वाले हैं। हाल में जब tejashwi yadav Patna आए थे तो उन्होंने एक तरह से chirag paswan को ऑफर भी दिया था ये कहकर कि हम तो हमेशा से उनको अपना भाई मानते हैं, और उन्होंने ये भी कहा था कि ये समय है chirag के लिए कि वो एक फैसला लें, वो किसके साथ रहना चाहते हैं, जिन्होंने उनको धोखा दिया या जिन्होंने उनका हमेशा साथ दिया था। उसके बाद chirag paswan से भी इस पर पूछा गया था कि chirag paswan क्या फैसला लेने वाले हैं। इस पर chirag paswan ने सीधे तौर पर तो कोई भी बयान नहीं दिया, लेकिन ये जरूर कहा था कि उनकी tejashwi yadav से हमेशा बातचीत होती रहती है। लेकिन 5 जुलाई बिहार की राजनीति में अब काफ़ी खास होने जा रही है, क्योंकि 5 जुलाई को तीन घटनाएं एक साथ आपको देखने को मिलेंगी। सबसे पहली और जो सबसे बड़ी बात है वो chirag paswan की है। chirag paswan अपने चाचा पशुपति कुमार पारस के संसदीय क्षेत्र हाजीपुर से अपनी आशीर्वाद यात्रा निकालने वाले हैं। वहीं उनके पिता Ram vilas Paswan की जयंती 5 जुलाई को आरजेडी मनाने वाली है और आरजेडी का उस दिन स्थापना दिवस भी है। तो ये तीन चीज़ें एक तारीख को हो रही हैं और इसमें tejashwi और chirag paswan के साथ आने के संकेत भी मिल रहे हैं और इसी पर चर्चा करेंगे। हमारे रिपोर्टर अमन हमारे साथ है, जो लगातार chirag paswan के खेमे से भी बातचीत करते रहते हैं, साथ ही आरजेडी से भी इनकी अच्छी बातचीत इधर हाल के दिनों में हुई है और काफ़ी कुछ इन्हें फीडबैक मिला है। 5 जुलाई क्या देख रहे हैं, बिहार की राजनीति में क्या परिवर्तन लाने वाला है?
आपने सवाल किया कि पाँच तारीख को बहुत कुछ बिहार की राजनीति में देखने को मिलेगा। राजमोहन, मैं आपको बता दूं कि बिहार की राजनीति में पाँच तारीख को एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिल रहा है। सबसे बड़ा परिवर्तन ये देखने को मिलेगा कि राष्ट्रीय जनता दल का उस दिन स्थापना दिवस है, लेकिन स्थापना दिवस तो राष्ट्रीय जनता दल मनाएगा ही मनाएगा, लेकिन सबसे ज़्यादा उस दिन अहम रहेगा ये बात कि स्थापना दिवस के साथ-साथ वो Ram vilas Paswan की जयंती समारोह भी मना-, मनाया जाएगा। और tejashwi इसी के लिए जब वो दिल्ली से पटना लौटे थे तो ठीक दूसरे दिन ही पार्टी कार्यालय पहुंचते हैं, तमाम जो उनके नेता हैं उसके साथ बैठ के बैठक करते हैं और बैठक में ये निर्णय लिया जाता है कि स्वर्गीय Ram vilas Paswan का जयंती समारोह राजद प्रदेश कार्यालय में मनाया जाएगा। वहीं दूसरी तरफ chirag की बात कर लूँ तो chirag paswan भी पाँच तारीख को ही आशीर्वाद यात्रा अपने चाचा के संसदीय क्षेत्र हाजीपुर से शुरुआत करने वाले हैं। उसमें एक अलग ही परिवर्तन देख रहे हो, क्योंकि आप देख सकते हैं कि लोजपा में टूट हो चुकी है, अभी चाचा भतीजे में बंगले की लड़ाई चल रही है, कोर्ट तक मसला चल गया है।
हम्म लड़ाई।
ऐसे में chirag paswan का आशीर्वाद यात्रा निकालना एक बड़ा राजनीतिक परिवर्तन दिख रहा है बिहार में।
ये तो राजनीतिक परिवर्तन Chirag का जो आशीर्वाद यात्रा है वो उनके अपने खेमे को मजबूत करने का है, लेकिन जो सबसे बड़ा राजनीतिक परिवर्तन ला सकता है वो है आरजेडी का Ram vilas Paswan की जयंती को मनाना। ये क्या संकेत देते हैं, किस और राजनीति अब बिहार की जाती नजर आ रही है?
देखिए राजमोहन, अगर जिस तरीके से बिहार की राजनीति का आप बात कर रहे हैं तो नेता प्रतिपक्ष tejashwi yadav जब दिल्ली से पटना लौटे थे और एयरपोर्ट पे जब उनसे सवाल किया गया था chirag paswan को लेकर, तब उस पर उन्होंने ये कहा था कि chirag paswan हमारे बड़े भाई हैं, Chirag भाई है हमारे, और पार्टी में जिस तरीके का व्यवहार उनके साथ किया गया है वो कहीं ना कहीं सही नहीं है। और उन्होंने सीधे तौर पे बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार को इसका कल्प्रिट बताया, मतलब जिम्मेदार, मतलब Nitish कुमार को बताया।
हम्म ये तो Chirag भी ने भी माना।
तो क-, आ, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि tejashwi yadav ने भी ये चीज़ माना कि अगर लोजपा की टूट में किसी की अहम भूमिका है तो वो है Nitish कुमार की। Nitish कुमार के इशारों पे ये सब चीज़ हो रहा है। तो Chirag के लिए प्यार और Nitish कुमार के लिए जो लगातार हमेशा से Tejashwi जो तंज कसते हैं वो उस दिन भी दिखा।
हम्म हमेशा से रहा है।
लेकिन सवाल ये है कि अगर लोजपा पार्टी टूट गई, Chirag से बंगला चला जाता है, तो Chirag क्या करेंगे, सवाल ये उठता है।
हम्म छीन लिया। हम्म हम्म ये बड़ा सवाल। हम्म
और Chirag क्या करें, इसी को लेके Chirag पहले तो अपना बंगला बचाने में लगे हुए हैं, लेकिन जिस तरीके से आप देख सकते हैं कि बीते दिन उ-, उनके जो पार्टी के जो पांच सांसद हैं वो उन्हें अपना राष्ट्रीय अध्यक्ष भी नहीं मानते हैं।
और और सबसे बड़ी बात है कि पार्टी के पांच सांसदों ने साथ छोड़ा, चाचा ने साथ छोड़ा, लेकिन जो सबसे बड़ी बात है जिसका उन पर हमेशा उनको भरोसा रहा बीजेपी, उसने ही साथ छोड़ दिया।
वही, वही बात मैं कहने जा रहा था राजमोहन आपको कि राम और हनुमान की कहानी सब जान रहे थे कि कौन हनुमान है और कौन राम है, लेकिन इतना बड़ा घटना हो गया, लोजपा टूट गई, पा-, पार्टी पूरी तरह से बिखर गई, chirag paswan पूरी तरह से अकेले हो गए, लेकिन हनुमान का साथ देना तो छोड़ दीजिए, हनुमान के लिए एक बार भी राम ने कुछ कहा नहीं।
हनुमान चुप खड़ गए अकेले हैं,
और Chirag लगातार ये कहते हैं कि मैं उनका हनुमान हूँ, नरेंद्र मोदी के हनुमान हूँ, मैं, मैं उनके साथ हूँ, मैं बीजेपी के साथ हूँ। लेकिन बीजेपी ने भी बहुत सारे ऐसे बयान दिए हैं chirag paswan के खिलाफ में।
खासकर बिहार के।
बिहार की राजनीति की मैं बात कर रहा हूँ, सीधे तौर पे ये कहीं ना कहीं ये इशारा दिख रहा है कि बीजेपी भी अब Chirag से दूरियां बना रही है।
अब वैसे भी अब बीजेपी को तो तय करना पड़ेगा कि पशुपति कुमार पारस को वो समर्थन देती है या फिर chirag paswan को, क्योंकि मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, किसी न किसी एक को तो लेना होगा। अगर लोजपा में से लेना है तो, नहीं लेना है तो छोड़ भी सकता है।
आ, मैं आपको इस पे करेक्ट कर दूं कि आपने मंत्रिमंडल के विस्तार की बात की तो chirag paswan ने सीधे तौर पे कह दिया है कि लोजपा के नाम पर मंत्रिमंडल में पशुपति पारस नहीं जाएंगे, तो उन तो उनके गुट से कोई नहीं जाएगा।
हम्म, नाम पे, हम्म, उनके गुट से कोई नहीं जा सकता।
तो कहीं ना कहीं देखिए राजमोहन, संविधान कहता है, पार्टी का संविधान कहता है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष हर वो निर्णय ले सकता है।
ये ठीक है, राष्ट्रीय अध्यक्ष वो निर्णय ले सकता है, ये chirag paswan का कहना है कि उनकी पार्टी का संविधान, लेकिन लड़ाई इसी की है कि आखिर राष्ट्रीय अध्यक्ष है कौन, है। सबसे बड़ी बात यही। लेकिन अब जो सबसे अहम बात पे हम लोग विचार कर रहे थे, चर्चा कर रहे हैं, वो है Ram vilas Paswan की जयंती आरजेडी का मनाना। क्या Ram vilas Paswan के बहाने जो पासवान गुट के वोटर हैं उन्हें अपने पाले में लाने की कोशिश आरजेडी कर रही है?
कोशिश कर भी रही है और कहीं ना कहीं ये अब दिख भी रहा है। अब जिस तरीके से tejashwi yadav ने भी ऑन कैमरा ये कहा कि Ram vilas Paswan का हम जयंती समारोह मनाएंगे, राजनीतिक परिवर्तन दिख रहा है। दूसरी तरफ सबसे बड़ी बात है कि अगर Chirag Tejashwi को समर्थन देते हैं तो Tejashwi का जो बल है और बढ़ जाएगा, क्योंकि Chirag खुद भी एक युवा नेता है और, और Chirag का खुद का भी जनाधार है।
बिल्कुल बढ़ जाएगा, और उनका जनाधार भी है। हम्म,
और पासवान वोटर शुरू से Ram vilas Paswan, Ram vilas Paswan की पार्टी के साथ हैं। तो ऐसे में अगर Chirag और Tejashwi साथ हो जाते हैं तो बिहार की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा।
अगर ये, ये बदलाव, हम्म,
और कहीं ना कहीं राजमोहन, इसी यही एक कारण है कि आरजेडी Ram vilas Paswan की जयंती समारोह भी मना रही है और उसी दिन
क्या इस बात की उम्मीद लगा सकते हैं कि जयंती समारोह में chirag paswan आरजेडी ऑफिस जा सकते हैं?
आ, ये कहना बहुत मुश्किल है कि जयंती समारोह में chirag paswan आरजेडी ऑफिस जाएंगे कि नहीं, क्योंकि उनका आशीर्वाद यात्रा उसी दिन से है। और हमारे खबर सूत्रों के हवाले ये खबर भी आ रही है कि Chirag जल्दी पटना भी लौटने वाले हैं, क्योंकि टाइफाइड से पीड़ित थे, लेकिन अब वो ठीक हो चुके हैं और जिस तरह से पार्टी में टूट हुई जल्दी पटना लौटेंगे।
अब उनके पास मौका बचा भी नहीं है ज्यादा।
आ, सवाल बस वही खड़ा होता है, आखिरकार अगर Chirag से बंगला जाता है तो Chirag करेंगे क्या?
ये, ये अहम सवाल है कि अभी तो लड़ाई चल रही है बंगले की, लेकिन मान लीजिए कि chirag paswan के हाथ से लोजपा का सिंबल बंगला छिन जाता है, लोजपा उनके चाचा पशुपति कुमार पारस के हाथ में चली जाती है, तो फिर chirag paswan की राजनीति क्या होगी? ये बड़ा अहम सवाल है
बहुत बड़ा सवाल है ये, आपके लिए भी सवाल है।
और शायद इसी की तैयारी करने के लिए वो हाजीपुर से आशीर्वाद यात्रा निकाल रहे हैं।
एकदम सही आप कह रहे हैं कि आशीर्वाद यात्रा के बहाने वो बिहार की जनता से जुड़ने की कोशिश करेंगे और आ, कह सकते हैं इसको एक तरह से सिंपैथी भी लेंगे, क्योंकि chirag paswan हमेशा कहते हैं कि शेर का बेटा हूं, जंगल चीरने निकला हूं, और सिंपैथी उन्हें मिले भी, क्योंकि एक तो पिता का निधन होते ही चुनाव आ गया और चुनाव में उन्होंने जिस तरीके से डिसीजंस लिए
और सिंपैथी उन्हें मिलेगा भी, पिता का निधन होते ही ये सब वैसे अच्छे लड़ाई उन्होंने लड़ने की कोशिश अच्छी की थी चुनाव में।
और जैसा कि चिराग का जनाधार है और चिराग खुद भी पॉपुलर है और उन्हें जनता प्यार करती है, ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि जनता उन्हें प्यार नहीं करती है।
खासकर युवा वर्ग।
अगर
और ये देखा जाए जब से टूट हुआ है सोशल मीडिया पर चिराग के समर्थन में लोगों की संख्या ज़्यादा है, कहीं ज़्यादा है।
काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी ज़्यादा है। ट्विटर्स पे अगर बात कर लूँ या फिर ऐसे ग्राउंड पे बात कर लूँ, समर्थन है चिराग को, अच्छा समर्थन है।
और इस समर्थन की संख्या वो बढ़ाने के लिए अब आशीर्वाद यात्रा अपना शुरू कर रहे हैं।
आ, कह सकते हैं
और शायद इस और भी उनका संकेत होगा कि अगर बंगला छीने तो एक नई पार्टी बनाकर एक बार फिर से जीरो से शुरू करे और आगे बढ़ने की लड़ाई लड़े। लेकिन अगर chirag paswan के पास से बंगला जाता है तो जाहिर तौर पर बीजेपी का साथ तो वो छोड़ेंगे ही। tejashwi yadav के साथ महागठबंधन में अगर शामिल होते हैं, दो युवा चेहरे बिहार के क्या Nitish कुमार पे भारी पड़ेंगे?
बहुत भारी पड़ेंगे, क्योंकि दोनों की सोच, दोनों की आइडियोलॉजी कहीं ना कहीं मैच करता है। और बिहार की तरक्की के लिए लगातार Tejashwi भी कहते हैं कि बिहार में बहुत चीज़ें परिवर्तन होना चाहिए जिससे बिहार हमारा डेवलप है। चिराग का विज़न अलग है, चिराग बिहारी फर्स्ट।
दोनों के विजन एक जैसे हैं अगर देखा जाए Tejashwi के और चिराग के।
हाँ, बिहार को लेके, बिहार को लेके मैं आइडियोलॉजी की मैं बात करूँ, बिहार को लेके दोनों का जो विज़न है वो कहीं ना कहीं मिलता है।
हाँ,
और दोनों को को ये पता है कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने कहीं ना कहीं काम उस तरीके से नहीं किया पिछले 15-16 वर्षों में जैसा, हाँ, Nitish कुमार के विरोधी हैं सीधे तौर पे।
मतलब दोनों विरोधी हैं Nitish कुमार की सीधी बात है।
और अब जिस तरीके से लोजपा में टूट हुआ है, Tejashwi का साथ कहीं ना कहीं चिराग को मिल रहा है, तो बिहार की राजनीति में एक बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा। लेकिन वही सवाल है कि पहले बंगला, बंगले की लड़ाई है, जब तक बंगला चिराग के पास है, चिराग बीजेपी को छोड़कर किसी और पार्टी में जाएं, ये काफी कहना मुश्किल है, क्योंकि लगातार अभी भी चिराग का ये बयान आ रहा है कि मैं,
नहीं, अब तो उन्होंने एक और बयान हाल में दिया है कि एक तरफा प्यार हनुमान राम से नहीं कर सकते हैं।
हाँ, ये
इसका मतलब एक बात साफ है कि अब उनका भी मोह बीजेपी से भंग हो चुका है,
हाँ, धीरे धीरे जिस तरीके से उनका समर्थन नहीं मिला और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को वो हमेशा से राम का, का दर्जा दिए हैं, हमेशा से कहते हैं कि हम मैं हनुमान हूँ, तो जब हनुमान को जब राम की ज़रूरत थी तो राम नहीं थे, तो कहीं ना कहीं वो दूरियां तो अब बन रही है और वही दूरी विपक्ष को कहीं ना कहीं
समर्थन नहीं मिला बीजेपी का। देखिए, अगर बात करें तो चिराग का बयान बदला कैसे? जब पहली बार उनके घर में खटपट हुई, उसके बाद जब पहली बार वो प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहुंचे, उनसे पूछा गया कि हनुमान के साथ क्या राम है, क्या मदद लेंगे राम की, उस दौरान उन्होंने कहा था कि अगर हनुमान को राम से मदद लेनी पड़ी तो काहे के हनुमान और काहे के राम।
राम।
उसके बाद उसके बाद जब लगातार कुछ दिन बीते, फिर उनसे इस बात को लेकर पूछा गया कि क्या हनुमान राम की मदद लेंगे, क्या राम जी का समर्थन लेंगे, तब उन्होंने ये बयान दिया कि हनुमान का वध हो रहा है और राम चुपचाप बैठे हुए हैं। इसके बाद फिर उनका एक और बयान आया जो ये साबित करता है कि अब बीजेपी से चिराग का मोह भंग हो चुका है, वो समझ चुके हैं कि बीजेपी उनके समर्थन में नहीं आएगी और उन्होंने ये कहा था कि हनुमान राम से एक तरफा प्यार नहीं कर सकते। और ये बयान उस बयान Tejashwi के उस बयान के बाद आया था जब tejashwi yadav ने एक तरह से कहिए कि chirag paswan को अपने पार्टी में आने का ऑफर, अपने गठबंधन में आने का ऑफर दे दिया था। लड़ाई बंगले की है, बंगला शायद chirag के पास भी जा सकता है या फिर पशुपति कुमार पारस के पास भी, लेकिन समर्थन chirag paswan को ज़्यादा मिल रहा है ग्राउंड पर। ऐसे में अगर बंगला उनके हाथ से चला भी जाए chirag के पासवान से, एक नई पार्टी उनको खड़ी करनी ही पड़ेगी। वो आरजेडी में जाएंगे ये तो मैं नहीं मानता हूं, वो अपनी एक अलग पार्टी बनाएंगे और उसका गठबंधन भले महागठबंधन के साथ कर ले। जिस प्रकार से chirag को लेकर tejashwi का प्यार है और जिस प्रकार से वो बयान देते हैं, ये भी ये सबसे बड़ी बात है कि tejashwi yadav महागठबंधन में एक तरफा फैसला लेते हैं, ये हर कोई जानता है। इस वजह से चुनाव से पहले कई गठबंधन के साथी उन्हें छोड़ भी गए, लेकिन chirag को लेकर जिस प्रकार से उनका प्यार है, जिस प्रकार से वो लगातार ये बात बोल रहे हैं, ये साबित करता है कि chirag paswan के पीछे एक जनाधार है और ये बात tejashwi अच्छे से समझते हैं और इसीलिए वो चाहते हैं कि chirag paswan उनके साथ आए। दोनों की जो सबसे बड़ा लक्ष्य है वो है Nitish कुमार को मुख्यमंत्री की कुर्सी से हटाना। शुरू से ही दोनों एक एक ही लक्ष्य पे काम कर रहे हैं, लेकिन अलग-अलग काम किया। अगर ये चुनाव के दौरान अगर दोनों साथ आ जाते तो शायद महागठबंधन की सरकार होती और tejashwi yadav मुख्यमंत्री भी बन सकते थे, उप मुख्यमंत्री के तौर पर chirag paswan को प्रोजेक्ट भी किया जा सकता है। अगर आगे साथ में chirag जाते हैं महागठबंधन के पार्टी बना के या कुछ भी, मुख्यमंत्री की कुर्सी नहीं मिलेगी, हर कोई जानता है, उप मुख्यमंत्री की कुर्सी उन्हें मिल सकती है। आगे
देखिए, ये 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 भी कहना मुश्किल है, लेकिन हाँ, chirag जिस तरीके का chirag का आइडियोलॉजी है, जिस तरीके का विजन है और जो जो कद है, आ, वो खुद में उनको एक मंत्री पद बना देता है, मतलब मतलब मंत्री बना देता है उनको।
कैंडिडेट होंगे, कद भी है महागठबंधन में, हाँ। मंत्री तो खैर अभी तक उनके केंद्र में मंत्री बनने की बात चल रही थी, लेकिन जिस प्रकार से अब बीजेपी के साथ उनका खटपट अब साफ दिखाई दे रहा है, उसके बाद अब यही उम्मीद है कि बीजेपी एनडीए का साथ अब chirag छोड़ ही देंगे।
बात चल रही थी,
अब कोई उनके पास उपाय बचा नहीं है। अगर अंदर खाने कुछ विचार विमर्श हो जाए बीजेपी और chirag में तो अलग मुद्दा है, लेकिन अभी के हालात में यही दिख रहा है। लेकिन महागठबंधन के साथ जाते हैं, अगले चुनाव 2025 की वो तैयारी कर रहे थे, 25 में या फिर 25 से पहले, जैसा कि chirag का मानना है चुनाव हो सकता है बिहार में, जैसे राजनीतिक हालात हैं, चुनाव होगा, महागठबंधन में chirag होंगे, उप मुख्यमंत्री का उम्मीदवार उन्हें बनाया जा सकता है,
बनाया जा सकता है, क्योंकि chirag में वो काबिलियत है कि वो डिप्टी सीएम बन सकते हैं,
काबिलियत भी है। और, और एक चीज है chirag की, वो जिसके साथ रहते हैं पूरे दम के साथ रहते हैं, लॉयल्टी के साथ रहते हैं,
दम के साथ रहते और लॉयल्टी के साथ रहते हैं। आ, अगर बिहार विधानसभा चुनाव की बात कर ले, अगर वो चाहते तो बीजेपी और एनडीए गठबंधन में रह के वो सरकार में रह सकते थे, लेकिन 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 उन्होंने समझौता अपने आप से नहीं करना सोचा।
लेकिन सम्मानजनक सीटें नहीं मिली इसलिए छोड़ दिया।
पिताजी का देहांत हुआ था, उसके बाद काफ़ी ज़्यादा टूट गए थे, लेकिन फिर भी
लेकिन एक और बात है कि जब उन्होंने अकेले लड़ने का फैसला किया तब Ram vilas Paswan जी उस समय थे दुनिया में और उनके रहते दौरान ही उन्होंने ये फैसला लिया था।
फैसला लिया था, लेकिन उसी वक्त उनका देहांत हो गया था और उसके बाद वो काफ़ी ज़्यादा टूट भी गए थे।
हाँ, उस दौरान ही हो गया।
कितने सीटों पे चुनाव लड़ना था ये भी ये, ये भी उस समय निर्णय नहीं लिया गया था कि कितने सीटों पे हम चुनाव लड़ रहे हैं।
135 सीटों पे वो लड़े बाद में।
जब तक Ram vilas Paswan जी जीवित थे तो जब तक ये बात चल रही थी कि हम अलग चुनाव लड़ेंगे, नीतीश कुमार के खिलाफ चुनाव लड़ेंगे, हमें बीजेपी से बैर नहीं है, नीतीश कुमार खैर नहीं, ये नारा चलता था उस समय।
हम्म हम्म हम्म।
तो उसी स्लोगन के फिर लेकिन जब Ram vilas Paswan का देहांत हो जाता है, सीटें डिसाइड हो जाती है कि हम इतने सीट पर, हालांकि पार्टी परफॉर्मेंस नहीं कर पाई, एक सीट ही जीत पर,
देखिए, परफॉर्मेंस की अगर बात करें, सीट जीतने को लेकर तो परफॉर्मेंस नहीं था, लेकिन अकेले दम पर 6% वोट लेना एक परफॉर्मेंस कहा जाएगा।
बहुत अच्छा ये परफॉर्मेंस कहा जाए। और सबसे बड़ी बात है कि जो पार्टी बिहार की राजनीति में आपकी नंबर वन पार्टी है जेडीयू, जिसे आप तीसरे,
हम्म नंबर वन पार्टी अब आप नहीं कह सकते हैं वो।
अब उसे तीसरी नंबर की पार्टी बना दिया गया इस बिहार विधानसभा चुनाव में।
हम्म
अगर 2015 की हम बात कर ले तो 2015 में अच्छा परफॉर्मेंस 70-71 सीटें जेडीयू की थी,
वो महागठबंधन में साथ थे तो उनकी बहत्तर सीटें की इकहत्तर आई थी और तकरीबन अस्सी सीटें के आसपास आरजेडी की।
वो एक आरजेडी की थी। लेकिन ठीक है, मैं आपका मान लिया, लेकिन अब जिस तरीके से नीतीश कुमार और बीजेपी का गठबंधन है, उसके बाद नीतीश कुमार, बिहार में नीतीश कुमार की लोकप्रियता है, ये सभी जानते हैं और बिहार के विकास पुरुष के रूप में जाने जाते हैं।
ये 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 है, हाँ।
ऐसे में इनके पार्टी का परफॉर्मेंस इतना खराब, कहीं ना कहीं Chirag का इसमें अहम भूमिका था और जो डैमेज किया गया था Chirag की पार्टी के द्वारा, वही अब कह सकते हैं इसको कि बदला लिया जाए या।
हम्म ये ये बात तो हाँ तय है। हम्म ये ये तो हर कोई जग जाहिर था, जिस प्रकार से सीटें घटी उसके बाद हर कोई जानता था कि नीतीश कुमार चुप नहीं रहने वाले, बदला तो लेंगे, लेकिन इस प्रकार से हो जाएगा ये किसी ने शायद नहीं सोचा है। लेकिन जिस प्रकार से 5 जुलाई की तारीख तय की गई है, chirag paswan की हाजीपुर से अपने चाचा के संसदीय क्षेत्र से आशीर्वाद यात्रा, उस दिन आरजेडी का उनके पिता Ram vilas Paswan जी की जयंती मनाना, उसी दिन आरजेडी की स्थापना दिवस।
और एक और मैं आपको बता दूं कि tejashwi yadav ने यह भी कहा था कि हो सकता है कि राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव भी उस दिन स्थापना दिवस में मौजूद रहे पटना में, ये कयास लगाए जाए।
हम्म ये ये अनुमान लगाए गए हैं, लेकिन हाल में जो अभी अपडेट है उसके अनुसार उनकी तबीयत थोड़ी और शायद बिगड़ी हुई है, इसलिए वर्चुअल तौर पे वो शायद जुड़ेंगे। लेकिन ये तीन चीज़ें जो उस दिन हो रही है, Ram vilas Paswan की जयंती आरजेडी मना रही है, स्थापना दिवस भी है, Chirag का उस दिन हाजीपुर से अपना आशीर्वाद यात्रा भी है, ये बिहार की राजनीति को बदलने वाला तारीख है। 5 जुलाई ऐसे भी बिहार की राजनीति में खास है आरजेडी के स्थापना को लेकर। लेकिन क्या 2021 में ये और ज़्यादा खास बनेगी जब बिहार के दो युवा Tejashwi और Chirag, जो कि बिहार के सबसे बड़े ताकतवर नेता Nitish कुमार के घोर विरोधी हैं, एक साथ आएंगे तो किस प्रकार से बिहार की राजनीति बदलेगी, यह देखने वाली बात होगी। हालांकि Chirag ने अभी महागठबंधन में या Tejashwi के साथ जाने पर कोई प्रतिक्रिया नहीं दी है। उन्होंने कहा है कि अभी हम आशीर्वाद यात्रा निकालेंगे, उसके बाद आगे की राजनीति और आगे की रणनीतियां हम तय करेंगे। लेकिन ये भी अब शंका में आप मत रहिए कि Chirag अब अकेले रहेंगे। उम्मीद इसी की की जा रही है कि वह बहुत जल्द Tejashwi के साथ आएंगे और Nitish कुमार के खिलाफ एक नई युग की शुरुआत होने वाली है दो युवाओं के मिलकर। और दोनों युवा जब मिलेंगे तो किस प्रकार से बिहार की राजनीति बदलने वाली है, ये देखना बड़ा दिलचस्प होगा। और क्या जो बुजुर्ग बिहार के सबसे जो ताकतवर नेता कहे जाते हैं, जो सबसे ज़्यादा चालाक नेता कहे जाते हैं Nitish कुमार, ये इन दो युवाओं के सामने टिक पाएंगे, यही देखने वाली बात होगी। दोनों का एक ही कहना है, बिहार में चुनाव विधानसभा का 2025 में नहीं बल्कि उससे पहले होगा, ये दोनों मानते हैं और इसी की तैयारी में अब दोनों भी जुट गए हैं। तमाम अपडेट हम आप तक लगातार पहुंचाते रहेंगे, आप बने रहिए हमारे साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Live Bihar यूट्यूब पर Subscribe और फेसबुक पर लाइक जरूर करें।